तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत के दो पड़ोसी देश हमेशा इस प्रयास में रहता है कि किस तरीके से भारत को नुकसान पहुंचाया जा सके, और ये दोनों ही पड़ोसी देश हमेशा भारत के जमीन को हथियाने के सपना देखता है। लेकिन इससे भी खतरनाक बात यह है कि ऐसे खतरनाक मंसूबे रखने वाले देशों के पास परमाणु हथियार भी है और हथियारों को दागने के लिए लंबे दूरी का Missile भी है। दोस्तों, भारत के एक पड़ोसी देश तो दुनिया के सबसे गैर जिम्मेदार पूर्ण परमाणु शक्ति है, जो कि असल में पाकिस्तान है, जो लगातार अलग अलग देशों को कई बार परमाणु हमले का धमकी भी दे चुका है। जबकि चाइना को अगर देखा जाए तो चाइना भी एक तरीके से गैर जिम्मेदार पूर्ण देश ही है, क्योंकि उसी के ही कारण आज पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया जैसे रोग कंट्री परमाणु हथियारों से लैस है। दोस्तों, भारत के ऊपर हमेशा से ही चाइना और पाकिस्तान दोनों देशों के ही परमाणु हथियार और बैलिस्टिक मिसाइलों का खतरा मंडराता रहता है, लेकिन भारत की तरफ से अब इन हथियारों को मात देने के लिए भी अपने हथियारों का डेवलपमेंट किया जा रहा है। मतलब ऐसा हथियार जो चाइना और पाकिस्तान के बैलिस्टिक Missile और बैलिस्टिक प्रोजेक्टाइलों को हवा में ही रोक देगा। दोस्तों, मैं यहाँ पे किसी भी तरीके के सरफेस टू एयर Missile या Missile डिफेंस शील्ड का बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि Missile डिफेंस शील्ड से आगे बढ़ के भारत के द्वारा और एक ऐसे हथियारों के प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया जा रहा है जो हवा में बैलिस्टिक मिसाइलों को नाकाम कर सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक indianairforce के लिए जो early warning and control aircraft मतलब नेत्र मार्क टू एयरक्राफ्टों को एयरबस ए थ्री ट्वेंटी वन एयरक्राफ्टों के बेस पे बनाया जा रहा है, असल में उसमें कुछ ऐसे एनहांसमेंट किया जाना है जिससे कि ये हवा में बैलिस्टिक टारगेटों को भी ट्रैक कर पाए। रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड कुछ एयरबस ए थ्री ट्वेंटी वन प्लेटफॉर्मों को मॉडिफाई करके netra awacs के बेस पे एक advance early warning and control aircraft को तैयार कर रहा है। और दोस्तों, इसमें netra awacs के मुकाबले में कई तरीके के एनहांसमेंट होगा जो कि इन एयरक्राफ्टों के क्षमता को कई गुना बढ़ाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक इन एनहांसमेंटों में एयरक्राफ्टों के सर्च, डिटेक्ट, ट्रैक, आइडेंटिफिकेशन जैसे सेंसर्स के साथ साथ इसके इंटीग्रेटेड सेंसर्स, डेटा कम्युनिकेशन और अन्य डेटा को भी प्रोसेस कर पाएगा। ये aircraft air and ground station के साथ आसानी से कम्युनिकेट कर पाएगा और डेटा शेयर कर पाएगा, जबकि इसके अलावा ये थ्रेट एवोल्यूशन किस तरीके के हथियारों को डिप्लॉय करने का जरूरत है ये भी डिसाइड कर पाएगा। इवन ये जो डेटा को इंटरसेप्ट करेगा उसे एनालाइज करके डेटा को प्रोसेस करके संपूर्ण डिसीजन लेने के लिए भी तैयार होगा। हालांकि इसके अलावा इसका इस्तेमाल करके बॉर्डर कंट्रोल और एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के सर्वेलेंस को भी अंजाम दिया जा सकेगा। मतलब आप समझ सकते होंगे कि भारत की तरफ से कितना खतरनाक एयरक्राफ्टों को डिजाइन और डेवलप किया जा रहा है। हालांकि इसके अलावा रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि नेत्र मार्क टू एवैक्स के लिए भारत के द्वारा एक नया improved active electronically scan array based primary radar को भी तैयार किया गया है और इसे ही इंटीग्रेट किया जाएगा। अब दोस्तों, ये जो नया इम्प्रूव्ड रडार है इससे बताया जा रहा है कि एवैक्स एयरक्राफ्टों के रेंज भी बढ़ेगा और एवैक्स एयरक्राफ्ट अब पहले के मुकाबले में और बड़े एरिया के ऊपर निगरानी रख सकेगा। दूसरी तरफ कुछ अन्य मीडिया रिपोर्टों में यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि ये जो नया netra awacs है ये असल में अब बैलिस्टिक टारगेटों को भी हवा में ट्रैक कर पाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक नेत्र मार्क टू एवैक्स जल्द से जल्द क्रिटिकल बैलिस्टिक Missile डेटा को भी एनालाइज करके तुरंत ही जो बैलिस्टिक Missile शील्ड के रडार होता है जो कि ग्राउंड में रहेगा उसे भेज पाएगा, जिससे कि भारत के जो बैलिस्टिक Missile डिफेंस शील्ड है वो और बेहतरीन ढंग से काम कर सकेगा।
दोस्तों, किसी भी देश के लिए एवैक्स एयरक्राफ्ट एक महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म होता है और इन एयरक्राफ्टों का काम होता है हवा में निगरानी रखना और हवा में अगर कोई भी एयरबोर्न ऑब्जेक्ट हो तो उसके डायरेक्शन, उसके रफ्तार और उसके आकार के बारे में जानकारी हासिल करना। बेसिकली ऐसे एवैक्स एयरक्राफ्ट 24 घंटे बॉर्डर के नजदीक उड़ान भरता है ताकि दुश्मन के एयर स्पेस के द्वारा किसी भी तरीके के वायलेशन ना किया जा सके। अब ऐसे एवैक्स एयरक्राफ्ट कई कई देशों के द्वारा एंटी बैलिस्टिक डिफेंस शील्ड के रूप में भी काम करता है और दोस्तों अब शायद भारत भी इसी तर्ज पे ही आगे बढ़ रहा है। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।